अध्याय आठ, नवीकरण की सिम्फनी। अंधेरा समाप्त होने और राज्य के अपने पूर्व गौरव को बहाल करने के साथ लिली और उसके साथी जंगल में व्याप्त नई शांति का आनंद लेते थे। फूहड़ कहानियां उनके आभार को फुसफुसा रही थी, कृतज्ञता और नवीकरण की एक सिम्फनी बुन रही थी जो पेड़ों के बीच प्रतिध्वनित हो रही थी। जैसे ही वे जंगल के बीचों-बीच गहराई तक गए, उन्होंने एक छिपे हुए उपवन की खोज की, एक पवित्र अभयारण्य जहां जंगल की आत्माएं मिलती थी। उपवन को अलौकिक प्रकाश में नहाया गया था, जिससे शांति और ज्ञान की भावना पैदा हुई जिसने प्रवेश करने वाले सभी लोगों को घेर लिया। उपवन के बीच में एक विशाल वृक्ष खड़ा था, जिसकी शाखाएं आकाश की ओर फैली हुई थी। इसके पत्ते एक अलौकिक चमक से चमक रहे थे और इसके तने पर अनगिनत कहानियों और विस्मृत यादों के निशान थे। समूह वृक्ष के पास पहुंचा। उनके कदम श्रद्धापूर्ण और भय से भरे हुए थे। जैसे ही वे राजसी पेड़ के सामने खड़े हुए, उन्होंने एक निर्विवाद संबंध महसूस किया, जो उनके भीतर रहने वाले प्राचीन ज्ञान के साथ उनकी आत्माओं का विलय था। पेड़ की आवाज, पत्तियों की एक कोमल सरसराहट उनसे एक मधुर भाषा में बात करती थी, एक ऐसी भाषा जो शब्दों से परे थी और उनकी आत्माओं में गहराई से प्रतिध्वनित होती थी। इस पेड़ ने उन्हें सर्प की आंख की वास्तविक प्रकृति, ऊर्जा और ज्ञान का एक माध्यम जो क्षेत्रों को पाटने और ब्रह्मांड को नियंत्रित करने वाली ताकतों में संतुलन लाने में सक्षम था, के बारे में बताया। इसने समझाया कि लिली को न केवल फुसफुसाई हुई कहानियों की रक्षा के लिए चुना गया था, बल्कि सभी क्षेत्रों में सामंजस्य सुनिश्चित करने के लिए भी चुना गया था। इस नई समझ के साथ लिली ने सर्प की आंख के संरक्षक और जंगल के संतुलन के रक्षक के रूप में अपनी भूमिका को स्वीकार किया। उसने अपनी नई शक्ति का उपयोग जिम्मेदारी से करने, फुसफुसाई हुई कहानियों के ज्ञान को सुरक्षित रखने और भविष्य के साधकों का मार्गदर्शन करने की कसम खाई जो जंगल में उद्यम करेंगे। समूह ने पवित्र उपवन में कई दिन बिताए, पेड़ से निकलने वाली शांति और ज्ञान में खुद को विसर्जित किया। उन्होंने सभी जीवित चीजों को नियंत्रित करने वाले नाजुक संतुलन को समझने की अपनी क्षमताओं का सम्मान करते हुए जंगल के सूक्ष्म कंपनों के साथ अपनी आत्माओं को जोड़ना सीखा। उपवन में अपने समय के दौरान लिली और उसके साथी जंगल की आत्माओं से भी जुड़े प्राचीन प्राणी जिन्होंने समय के उतार चढ़ाव और प्रवाह को देखा था, जिन्होंने विस्मृत युगों के रहस्यों को अपने अलौकिक सार के भीतर रखा था, इन मुठभेड़ों के माध्यम से उन्होंने सभी चीजों की परस्पर जुड़ाव और प्राकृतिक दुनिया के नाजुक संतुलन को संरक्षित करने के महत्व के बारे में गहरी अंतर्दृष्टि प्राप्त की। जैसे ही वे उपवन छोड़ने के लिए तैयार हुए, उनके दिल इस जानकारी से भारी हो गए कि उनकी यात्रा समाप्त हो रही है। पेड़ ने उन्हें एक अंतिम आशीर्वाद दिया, अपने ही सार का एक टुकड़ा। इस उपहार ने उन्हें दूर से भी जंगल के साथ संवाद करने, इसकी जरूरतों को समझने और इसके ज्ञान की तलाश करने वालों को मार्गदर्शन देने की क्षमता प्रदान की। कृतज्ञता से भरी लिली और उसके साथी पेड़ के सार को अपने भीतर लिए हुए पवित्र उपवन को विदा करते हैं। वे जानते थे कि जंगल में उनका समय समाप्त हो गया है, लेकिन उनकी यात्रा का प्रभाव हमेशा उनकी आत्मा का हिस्सा बना रहेगा। जैसे ही वे जंगल के बीचों-बीच से निकले, फुसफुसाई हुई कहानियों ने उन्हें फिर से घेर लिया। उनकी आवाज एक कोमल कोरस थी जो उनके दिमाग में गूंजी। लिली ने यह जानते हुए एक पूर्ति की भावना महसूस की कि उसने चुने हुए के रूप में अपना उद्देश्य पूरा कर लिया है और यह कि जंगल उन लोगों की चौकस नजरों के तहत फलता फूलता रहेगा जो इसके सद्भाव को संजोते हैं। साथ में लिली और उसके साथी बाहरी दुनिया में अपनी यात्रा शुरू की, जो उनके अनुभवों से हमेशा के लिए बदल गई। वे जंगल के ज्ञान को अपने साथ ले गए, यह जानते हुए कि वे इसके रहस्यों के संरक्षक और इसके नाजुक संतुलन के संरक्षक बन गए हैं। और इसलिए लिली की कहानी और फुसफुसाई हुई कहानियां एक किंवदंती बन गई, एक कहानी जो जंगल के ज्ञान की तलाश करने वालों द्वारा बताई और फिर से बताई गई। उनकी यात्रा ने दूसरों को अपनी खोज शुरू करने, फुसफुसाहट की तलाश करने और एकता, साहस और सभी चीजों के सामंजस्य में अटूट विश्वास की शक्ति की खोज करने के लिए प्रेरित किया।